नमस्कार दोस्तों मैं जैपी आपका स्वागत है हमारे चैनल मैं आदमों को बताऊंगा कि LLV करने के बाद आपके पास कौन कौन से करियर आपशन आपके सामने खुल के आते हैं तो फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में आपको टॉप फाइब करियर आपशन के बारे में बताने वाला हूँ ओके तो पहला आपशन है फ्रेंड्स कि आप सरकारी बकील बन सकते हैं का सरकारी वух प्रेंड्स का सबस्क्राइब कि लाज भी अपको लाक देगी अरे अब आप हुपर कोई केस है तो जो जचेज है जो हाई कोटे वह आपको बोलतीय कि अगर आपके पैसा है तो आप प्राइवेट से बकील कर लिए अगर आप नहीं पैसा दे सकते हैं तो हम आपको वकील मुहया करवाएंगे यानि advocate मुहया करवाएंगे यह सरकारी वकील का यही काम होता है यानि आप ललबी करने के बाग सरकारी चीज का company है तो उसमें केस आते रहते हैं कि आपका दवाई में यह प्रोगलम है आपकी दवाई से मेरा यह प्रोगलम हो गया मेरा हाथ फ्रेक्चर हो गया यह हो गया side effect हो गया तो इस तरह के जो लीगल प्रोगलम है इससे solve करने के लिए बड़ी बड़ी कंपनिया advocate रखते हैं इसमें भी पैसा अच्छा है तीसरा option है कि आप politics में जा सकते हैं जी हां फ्रेंड्स politics में नेता लोग क्या करते हैं भासन देते हैं बोलते हैं तो बकील का क्या काम होता है बोलना अच्छी तरीके से केस को अपने जज़ के सामने प्रसुत करना ठीक है तो जो अगर आप एललबी की हुए हैं तो आप politics में भी जा सकते हैं इसमें politician को लोग कानून के बारे में जानना बहुत जरूरी है और आपको तो बोलने का experience हैं तो बिल्कुल आप politics में बिल्कुल जा सकते हैं और अच्छा खासा आपद पर जा सकते हैं करियर option अगर यह सब में आपको कुछ नहीं होता तो पर पाचमा सबसे लास्ट है कोई भी कि कोई भी इंडिया के कोट में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं प्रैक्टिस कर सकते हैं यानि जूनियर असिस्टेंट बन सकते हैं अपने बड़े एड़ोकेट के जो एड़ोकेट ब फिर आप खुद का एक चैंबर खोल दीजिए और खुद का केस हैंडल करना शूरू कर दीजिए इसमें salary कोई fix नहीं होती है इसमें payment कोई किसी को payment नहीं दी जाता है केस के अनुचार payment मिलता है इसमें पैसा भी बहुत पैसा है इसमें तो फ्रैंट्स यह था पांच टॉप